Nilos Unisex Salon and Academy, opposite Badr Vidyalaya, Vaishali Nagar, Ajmer. International Watches Collection by Minutes to Style, Martindale Bridge, Ajmer.
जय हिंद, मैं ललित खत्री और अब MTTV इंडिया पर देखिए राजस्थान की दस बड़ी खबरें, जबरदस्त दस। मुख्यमंत्री गहलोत का केंद्र सरकार पर बड़ा हमला। गहलोत ने कहा कि देश में चल रहा है खतरनाक खेल। नागरिकता संशोधन कानून 370 जैसी बातें कर भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने की भाजपा कर रही है तैयारी। तो वहीं चुनावी बॉन्ड को बताया देश का सबसे बड़ा स्कैंडल, कहा इसके जरिए करप्शन को भाजपा ने सिस्टम में डाल दिया है। गहलोत ने कहा कि मोदी सरकार एक के बाद एक ऐसे निर्णय ले रही है जिससे देश की इकोनॉमी को पटरी पर लाने की बजाय दूसरे एजेंडे पर काम किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि जिसके तहत वो राष्ट्रवाद की बातें करते हैं, 370 की बात करते हैं और अगर विपक्षी पार्टियां कुछ कहती है तो वो उसे राष्ट्रद्रोही और पाकिस्तान की भाषा बोलने वाला कहने लगते हैं। गहलोत ने कहा कि यही कारण है कि जहां देश में मनमोहन सरकार के समय भारत और चाइना की बात होती थी, लेकिन वहीं अब देश में भारत पाकिस्तान की बात होने लगी है। गहलोत ने कहा कि वह मोदी सरकार के बारे में इसलिए बोल रहे हैं ताकि ये सारी बातें और सच्चाई सीधा उन तक पहुंच जाए। मोदी गहलोत ने कहा कि चुनावी बॉन्ड देश का सबसे बड़ा स्कैंडल है जिसके जरिए मोदी सरकार ने करप्शन को सिस्टम में डाल दिया है। वहीं गहलोत ने मोदी सरकार पर राज्यों को मिलने वाले फंड में कटौती करने का भी आरोप लगाते हुए कहा कि राजस्थान को केंद्र से मिलने वाली सहायता राशि में करीब 11,000 करोड़ रुपए की कमी की गई है। प्रदेश में भाजपा ने गहलोत सरकार के एक साल के कार्यकाल के खिलाफ दिया धरना, कई नेता बैठे उपवास पर। वहीं भाजपा के उपवास और धरने में नेताओं की गैर मौजूदगी भी चर्चा का विषय रही। जयपुर में ही गांधी सर्किल पर हुए उपवास कार्यक्रम में बीजेपी शहर के अध्यक्ष मोहनलाल गुप्ता और सांसद रामचरण बोहरा गायब रहे। इस विरोध प्रदर्शन में पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे की गैर मौजूदगी को लेकर भी सियासी गलियारों में चर्चा रही। अजमेर में भाजपा के उपवास और धरने में आए पूर्व वसुंधरा सरकार में सामाजिक न्याय अधिकारिता विभाग में मंत्री रहे अरुण चतुर्वेदी ने गहलोत सरकार के एक वर्ष पूर्ण होने पर अपनी कड़ी प्रतिक्रिया व्यक्त की है। चतुर्वेदी ने आरोप लगाया कि प्रदेश में कांग्रेस का एक वर्ष का शासन निरंकुश और अराजकतापूर्ण रहा है। उन्होंने कहा कि कांग्रेस सरकार का कार्यकाल आर्थिक रूप से निकम्मेपन का रहा है। विधायक मदन दिलावर ने मीडिया से बातचीत करते हुए विवादित बयान दिया है। उन्होंने राहुल गांधी और अशोक गहलोत को आतंकवादियों का समर्थक बताया है। साथ ही कहा कि आतंकवादियों के समर्थक हैं, इसलिए यह भी आतंकवादी व देशद्रोही ही हैं। उन्हें, उन्होंने राहुल गांधी और अशोक गहलोत को आतंकवादियों का समर्थक बताते हुए कहा कि जो आतंकवादियों के समर्थक हैं वे आतंकवादी हैं और जो देशद्रोहियों का समर्थन करते हैं वे देशद्रोही हैं।
राजस्थान में आगामी पंचायती राज चुनावों को लेकर राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के संयोजक और नागौर सांसद हनुमान बेनीवाल ने बड़ा बयान दिया है। बेनीवाल ने रविवार को जोधपुर जिले के दौरे पर भोपालगढ़ विधानसभा क्षेत्र में आयोजित एक सभा में घोषणा की है कि आगामी पंचायती राज संस्थाओं के आम चुनाव में आरएलपी मैदान में उतरेगी। इस अवसर पर बेनीवाल ने प्रदेश की अशोक सरकार के खिलाफ टोल मुक्त राजस्थान, युवाओं को रोजगार, अपराध मुक्त राजस्थान संबंधी विभिन्न मुद्दों को लेकर आंदोलन शुरू करने की भी बात की है। गांधी नेहरू परिवार पर आपत्तिजनक टिप्पणी करने के मामले में बूंदी कोर्ट ने बॉलीवुड अभिनेत्री पायल रोहतगी को 24 दिसंबर तक के लिए न्यायिक हिरासत में भेज दिया है। इस मामले में बूंदी पुलिस ने पायल को रविवार को अहमदाबाद से हिरासत में लिया था। बाद में पायल को बूंदी लाया गया था। सोमवार को सुबह गिरफ्तारी के बाद पायल को एसीजेएम कोर्ट में पेश किया गया, जहां सुनवाई के बाद उन्हें आठ दिन के लिए न्यायिक हिरासत में भेजने का आदेश दिया गया था। पायल ने रविवार को हिरासत में लिए जाने के बाद पीएम ऑफिस और गृह मंत्रालय को टैग करते हुए ट्वीट किया था। पायल ने ट्वीट पर बताया था कि मुझे राजस्थान पुलिस ने मोतीलाल नेहरू पर वीडियो बनाने के लिए गिरफ्तार कर लिया है, जिसके बारे में जानकारी गूगल से ली गई थी। फ्रीडम ऑफ स्पीच एक मजाक है। राजस्थान में बिजली कर्मचारियों के लिए एक मार्च से ड्रेस कोड लागू होने जा रहा है। बिजली कर्मचारी हल्के नीले रंग के साथ स्लेटी रंग की पैंट में नजर आएंगे। प्रसारण निगम के प्रशासनिक सचिव श्याम सिंह की ओर से जारी आदेश में बताया गया है, जिसकी पालना एक मार्च से कराना सुनिश्चित किया गया है। आदेश में यह भी साफ किया गया है कि जिन कर्मचारियों को निगम की ओर से वर्दी भत्ता मिलता है, उन सभी कर्मचारियों को यह ड्रेस कोड पूर्ण रूप से लागू रहेगा। जयपुर में पर्यटन मंत्री विश्वेंद्र सिंह ने राजस्थान के राजाओं को लेकर बनाई जाने वाली फिल्मों पर कहा है कि अब यदि राजस्थान के ऊपर कोई फिल्म बनती है तो पहले डायरेक्टरों को स्क्रिप्ट पर्यटन विभाग को दिखानी होगी और पर्यटन विभाग की मंजूरी मिलने के बाद ही फिल्म बनेगी। पर्यटन मंत्री विश्वेंद्र सिंह ने कहा कि पहले पद्मावत, फिर पानीपत फिल्म में गलत चित्रण किया गया था, जिसके बाद मंत्री विश्वेंद्र सिंह ने कहा कि अब मैंने एक आदेश दिया है कि कोई भी पर्यटन स्थल या पर्यटन विभाग के थ्रू जो पिक्चर बनती है या वो किसी व्यक्ति विशेष या वंश के ऊपर बनती है, तो अब बॉलीवुड के डायरेक्टरों को उसकी स्क्रिप्ट पर्यटन विभाग को दिखानी पड़ेगी। मंत्री ने कहा कि यदि उस स्क्रिप्ट पर कोई गलत चित्रण नहीं किया गया होगा तो उसके बाद विभाग की ओर से परमिशन दी जाएगी और उसके बाद ही राजस्थान से जुड़े चीज़ों के ऊपर फिल्म बनाई जाएगी। इसके लिए एक जांच कमेटी बैठा दी गई है। ऐसे में अब वह जांच कमेटी इन सभी चीज़ों का ध्यान भी रखेगी।